सभापतिम हो दे, मैं सदस्यों का धन्यवाद करता हूँ कि एक गंभीर राष्टे मुद्दे पर गंभीरता पुरुवक बहस हुई ये और बात है कि मानिय संजे सिंग जी को शांती काल में शांती पैदा करने की महारत हासिल है और आम आदमी पार्टी ने जितना रोहिंगिया के परती आंसु बहाया था जड़े इसका हजार्वां हिस्सा कस्मिरी पंडितों के परती बहाया होता तो मैं उनको धन्यवाद करता है जो रोहिंगिया को दिल्ली में बसाने के लिए आउऀ प्लीज य तेखाए ऐखाए तनी देना नरasmशपाविं प्लीज किन दूज जी राकेष जी प्लीज लुम्राइशिं नो प्लीज बाद कहां से आ गई थी ऐसा नहीं चलता है ना इस राष्ट को इस सदन के माध्यम से याद दिलाना चाहता हूँ जब भारत के ज्यान परमपरा पर पिसले सुक्रवार को मैं बहस के लिए आया था और मैं सोचा था कि आज राजितिक सब्द और राजितिक वेक्टि का नाम नहीं लूँगा राजिति में होते हुए भी गए राजितिक तरीके से बहस करूँगा तब क्या हुआ था कस्मी रिफाइल पर संजय सिंग जी डिसकसन करना सुरू कर दिये थे हमें भी राजिति करनी आती है चर्दि आप राजिति करेंगे तो आम आजी पार्टी को मैं ऐसा डिकोडिंग करूबा कर दो चोड़ कर जाएंगे तर आप जिस तरह से पंजार की राजितिक वाज़ें बहा रहे हैं सप्ष राजित्या पर आने से पहले घटना का जिक्र करना चाहता हूं एक सांसद होने के लाज़ति होगना चाहता हूं सभी कुछ मैने पहले डिली विश्द्यालेट सिक्षक संग और कर्मचारist संग के कुछ सदस्यों के साथ जिसमें मार्क्सवादी कॉम्निस्ट पार्टी के पुरु सिक्षक संक्य अध्यक्ष कॉंगर्स पार्टी के सिक्षक संक्य पुरु अध्यक्ष आदितनारी मिस्ट्रा राजी उरे सीपेम के थे और हमारी संस्था जो ढूटा पर भी जीती है चुनाव जीती है एक बागी मैं भी उसमें सामिल था करमचारी संग के अध्यक्ष सामिल थे मैं माननी अरविंद के जिवाल के दर्वाई पर मैं बोलूगा तो सञे सिन्ग जी आप नहीं डियों करें नहीं है इसका बहुते हैं इसका जवाल मिलेगा आप आगारेंगा है और एक घर्मग्यान का पर रिचर करूँ है आप पॉलिटिक्स करेंगे और मुझे करते हैं आप दोर पॉलिटिक्स राकेश जी आप इसका आप चियर पाट्रेस करिए सभापती माओद दिनी विश्ट्या लेकर सम्मानी सिच्छक निका और सांसद हूं मैं सिच्छा के विशे को लेकर एक मुख्यमंत्री के दर्वाजे पर तेर घंते तक सरकों पे धूप पे खरा रखा गया अब पानी नहीं जी गई वहांदर पाट नहीं कहें गई यह अर्विंद के जिवार की पूरी राजी की देश्ट्या नाम ने ले सकते हैं प्लीज आप इस अमापा सब्सक्राइब के पर सब्सक्राइब करें अज աाकर जी ओंच कांच यह ऊपches जी अपकिंफा तक प्लीज आप बैठीए है आपले प्लीस साबबनिगे तक संजय सिंग्य स कि आपके नम स कूर्च ए 26 सभा सभाथ मुझे खुशी है मुझे प्रसंदता है कि सदन ने अनेक पक्ष पर बिमर्ज किया है मेरा एक मूल उद्देश यह भी था कि यह जो गैर राज़ितिक के एक राष्टिय प्रश्ण है इस पर सदन पे गंभीटार से विचार हो दो तीन पक्ष है जिसको मैं रखना चाहता हूँ माने भुपेंदी जी ने ठीक कहा कि अथी महत्पुन विशेपर विचार हो और माने मंत्री जी ने जिस परकार से तथ्षात्मक और प्रधान मंत्री नरेज्द मोदी जी के नित्रित में 2014 के बाद से सामाजिक छित्र में लोग कल्यान के छित्र में ब्यापक और आधार भूत तरीके से परिवर्तन लाया है जिसके कारण देश के जिन बृद्धों की चिंता माननिय जैराम रमेशी कर रहे थे मैं बता देता हूँ कि भारत में 70 की आयू के बृद्ध जो आर्थिक रूप से सक्रिय हैं दुनिया में सबसे बरी संख्या भारत में 82 परसेंट लोग हैं जिसके आयू 70 साल की है और आर्थिक रूप से सक्रिय है एंज एक्सेक्टेंस्य की बढ़ने के कारण जो समाज में एक सकारथम कि स्थि बनी है और भारतिय समाज में व्रिधों की चिंता करने के लिए प्रमपरागत परिवार का पद्धे शक्षम है जहाँ जहाँ परिवार की पधती समाप्थ हुई है जो इसको हम पुनर जागरित करना चाहते हैं खुटुम पर मोधर के नाम पर वहीं वहीं यह समस्या आई है और भारते समाज इसके लिए जागरूख है कि हमारे इस्तती वह नहीं हो कि अमेरिका के बिद्ध को गोवा में रखकर उनकी सेवा करवाई जाए और हमारे मजदूर अरब कंट्री में जाकर वहां से पैसा लाने के लिए मजदूरी करने जाए हम दोनों ही स्तती को लाना नहीं चाहते हैं एक सब है और लोकतांत्रिक समाज अपने समाज को स्वयम के आधार पर स्वयम के संसाधनों के आधार पर स्वयम की द्रिश्टिक आधार पर अपने को सम्रिध करता है उसी समर्दी के और मैं बहाने के लिए मैं इस बिल में एक बहस चाहता था तीन बिंदों पर में देश का ध्यान आकरिष्ट करना चाहता हूं सदन के दौरा पहली बात डिमोग्राफिक डिस्कोर्स में काफी परिवर्तन आया है जो मैंने पिफ़ी बार कहा था कि भारत की जन्गन्या आयोग ने जो जन्गन्या के आधार पर नए अश्टस्टिशिक नए आख्रे गठ्था करना शुरू किया हैं उसमें टी अफ आर टोटल फटिलिटी रेट और मैलिटेट तोटल फटिलिटी रेट टोटल मेरिटल फटिलिटी टी एम एफार के बीच में बुनियादी अंतर किया है मैं इन्हें पिछली बार अपने बहस में कही थी लेकि मैं इस बात को दोहराना चाहता हूँ चुकि यह बहुत ही मात्पुन विशा है हमारे स्वास्त मंत्री जी बैठे हुए है टी एम एफार इसलिए इंपॉर्टेंट है भारत के लिए कि दुनिया के सभी गेसों में जो टोटल फटिलिटेट की जो वेवस्था की गई थे उसका कारण था एक महिला अपने परजनन आईू में कितने बच्चे को जंद देती है यह टी एफार का परिवासा है सभाति महोदे आपको आश्चर्ज होगा जिन लोग ने अध्यन क्या है उन्हें आश्चर्ज नहीं होगा लेकि हम सब को में बहुतों को इस वात का आश्चर्ज होगा कोलंबिया में 84% बच्चे परिवार विवस्था से बाहर जन्म लेते हैं यानि विवास से पुर्व माजन लेती है अमेरिका में यह संख्या 40% है OECD के 11 देशों में चीली में डेनमार्क में इस्टोनिया में फ्रांस में नौर्वे नीधर लैंड में सुल्वानिया में स्वेडन में यह संख्या 41% है इंगलेन के मैं एक आगरा देना चाहता हूँ विवाहित मां से 2020 में 3,29,000 और अविवाहित मां से 2,77,000 बच्चे पैदा हुए थे यहां तक कि पुर्टगाल में 50% बच्चे अन्मेरिड मदर से पैदा होते हैं इसके टी एफार का जो कंसेप्ट है वह कंसेप्ट वह अवधारना उनकी अपनी परंपड़ा के अनसार है मैं उस परंपड़ा का कोई नकारात्मक पक्ष नहीं देखता हूँ उनकी जो भी परंपड़ा उसके आधा पर टी एफार बनाया हमारे हाँ जो बच्चों का जन्म होता है साधा उंतिया विवाह के बाद होता है इसलिए जन्मना आयोग ने टोटल मेलिटल फर्टिलीटी रेट एक विवाहित महिला अपने परजनना आयोग में कितने बच्चे को जन्द देती है वह महत्तपुर्ण है इसलिए जन्संख्या 2.1 पर आने के बाद भी जो जन्संख्या का मैंगनिचूट बढ़ रहा है आपका की ओध्यन नहीं दियो है अज हमें टीमेफर की ओधियान देना परबाद गया टीए फकेकंसेप से टीमेफर का कंसिप कैसे है कैसे जन्संख्या पर आता है तूसरा अच्य। अब्से युद्ए शेल एक जवाब देना चाहता हू ऑन के जाहिए। ज़दि मैंने हिंदु सद बोल दिया, मुस्री बोल दिया, कृष्चिन बोल दिया, पार्सी ऑल दिया, तो कोई संवेधानिक नहीं हो जाता है। हम जब वो डाटा एकथा करते हैं, मनुझा जी बार बार जाती कर जन्गन्ना के लिए के लिए सोर मचाते रहते हैं तो धार्मिक जनगनना जब धार्मिक जनगनना होती है धार्मिक जनगनना जब होती है तो धार्मिक जनगनना होने पर मैं एक आक्रा देना चाहता हूँ केरल के मित्र हमारे नहीं है चले गए बहस करके 1901 से लेकर 2011-11 डिकेट्स में हिंदों की जनसंका 13.8 परसंट घटी है और एक मुस्लिम की जनसंका 9.8 परसंट बरही है यह तथ्यात्मक बाते हैं बरही अच्छा बढ़ना अच्छा है या खराब है मैं इस पर नहीं जाता हूं लिए उस तथ्यक्ष से आप मुह नहीं मोर सकते हैं जाएकड़ा की बीच में वेस्ट बंगॉल में तिह थाटीन wash dekatal ग्रोथेट जो जनसंका का वं ऐसे बढ़न को 30.5 परसंट है और मुस्लिम बश्नम स्कूर और मुस्लिम जनसंका का dengar है गरन से यह तो विदेए सेलेवन पर सेंट का है मैं ट्रेंड की बात मैं आप आप ऐनम मनों जी प्लीज़ कि यह में प्लीज आप उस तथ्य को सुनिए प्लीज़ को सुनिए केरल में क्यों गरोध रहे थे मुस्रिंट का 299 परसेंट हिंदों के 10% ग्रेप इंक या 990 जाता हुए आप आपके लिए स्वागत जोग्य है यह नहीं है मैं इसमें जाता हूं ना मैं स्वागत करता हूं ना भीरोद करता हूं तथ्य को आपके स्थामने रखता हूं आथ बंद करने से तथ्य बदलता नहीं है इसने मैं इतना कहना चाहता हूं जिसमें उत्तरप्रदेश उत्राखंड में बावन जिले हैं, बिहार में 24, जारखंड में 9, मद्रप्रदेश में 3, हर्याना में 1, नौर्स इसमें 28 डिस्टिक्स हैं, जमुकासन में 6 डिस्टिक्स हैं, जहां टोटर टी एफार, जो अगर पुराने कंसेट टी एफार को लें, तो 3.5 है, 72 डिस्टिक्स में टी एफार 4 से अधिक है, तो मुझे यही कहना है, कि हमारा जो प्रियास चल रहा है, उस प्रियास में लोग तांत्रिक तरीके से, हम इमर्जनसी को दुराना नहीं चाहते हैं, 76 को दुराना नहीं चाहते हैं, जैराम रमेश जी, 1966 में भारत सरक किया था, तो मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि जनसंख्या नियंत्रन पर गंभीरता से जो प्रियास चल रहा है, उसके लिए मैं आसान भीत हूँ, मुझे पूरा बिश्वास है, धर्म जाती खेत्र भासा से उपर उठकर, हम अपनी जनसंख्या को नियंत्रन कर पाएंगे, और इस देश को एक सुख में द्राष्ट की ओड ले जाने का प्रियास करेंगे, जिसमें रोहिंग्या का स्थान होगा, इस देश के लोगों का स्थान होगा, इस देश के लोग अपनी सम्रदी के साथ रहेंगे, धन्यबाद.